दोस्तों, अगर आप एक व्हाट्सएप यूजर हैं और आपके व्हाट्सएप को बैन कर दिया गया है तो कैसे आप उसको अनबैन करा सकते हैं, आपको इस वीडियो में हम कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं। रिक्वेस्ट है आप लोगों से इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, कहीं पर स्किप मत कीजिएगा, वरना आप कोई चीज़ मिस कर सकते हैं जिसकी वजह से आपके व्हाट्सएप को अनबैन नहीं किया जा सकेगा। रिक्वेस्ट है पूरा वीडियो को देखिएगा, उसके बाद में आपको ये समझ में आएगा कि किस प्रकार से आप अपने व्हाट्सएप को अनबैन करा सकते हैं। बहुत सारे लोगों का ये कमेंट था कि सर हम ऑलरेडी ऑफिशियल व्हाट्सएप यूज कर रहे थे, उसके बावजूद भी हमें इस प्रकार की प्रॉब्लम आ रही है, या बहुत सारे लोग ये बोल रहे हैं कि हम थर्ड पार्टी एप्लीकेशन यूज करते थे जिसकी वजह से हमें ये प्रॉब्लम आ रही है। तो आज आपको यहाँ पर जो भी आपको प्रॉब्लम आ रही थी आपका पूरा सोल्यूशन होगा, आपको यहाँ पर आपकी प्रॉब्लम को पूरी सॉल्व की जाएगी। बस रिक्वेस्ट है कि वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पर बात करेंगे कि आपको यहाँ पर प्रॉब्लम क्या आ रही है। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाता है कि this account is not allowed to use WhatsApp, इस प्रकार के यहाँ पर आपको लिख करके आ जाता है और आपको यहाँ पर आपके व्हाट्सएप को बैन कर दिया जाता है। या फिर आपके यहाँ पर व्हाट्सएप पर लिख करके आता है you need the official WhatsApp to use this account, इस प्रकार से लिख करके आ जाता है और आपके व्हाट्सएप को बैन कर दिया जाता है। तो आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आपको ये प्रॉब्लम आती है तो कैसे आप इसको सॉल्व कर सकते हैं और एक बार फिर से आप अपने व्हाट्सएप को यूज कर सकते हैं। इसके लिए आपको यहाँ पर करना क्या होगा, सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर लेकर के चलूँगा अपने स्क्रीन पर और वहाँ पर मैं आपको दिखाऊँगा लाइव चीज़ें कि किस प्रकार से आप इसको ऑफिशियल व्हाट्सएप को या फिर थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस को अगर आप यूज करते थे और आपके व्हाट्सएप को बैन कर दिया गया है तो कैसे इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर हमारी स्क्रीन शो कर रही होगी और अब आपको यहाँ पर मैं बताता हूँ कि किस प्रकार से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, यहाँ से बैक हो लेता हूँ और बैक होने के बाद यहाँ पर एक काम करना है आपको जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले तो आपको यहाँ पर सर्च करना है हमारे चैनल का नाम। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर लिखा MKV और यहाँ पर मैंने लिख लिया टेक्निकल। जैसे आप यहाँ पर MKV TECHNICAL लिखेंगे और यहाँ पर आप सर्च करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारा यहाँ पर चैनल आपको शो कर जाएगा। अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा और उसके बाद में बेल के आइकन पर ऑल कर लीजिएगा ताकि हमारी सभी रिलेटेड वीडियो का नोटिफिकेशन आपको लगातार मिलता रहे। अब यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर वीडियो वाला सेक्शन दिखाई देता है, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर जैसे ही यहाँ पर नीचे आते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर एक वीडियो शो करेगी। ये वाली वीडियो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सेकंड नंबर पर आपको यहाँ पर ये वाली वीडियो शो कर रही है कि व्हाट्सअप को अनबैन कैसे करें। इस प्रकार से आपको यहाँ पर वीडियो दिख जाएगी। तो हमारी आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को देखने से पहले आप इस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। यहाँ पर हमने आपको बताया है कि किस प्रकार से आप अपने व्हाट्सअप को अनबैन करा सकते हैं। उसके बाद में इस वीडियो को देखने के बाद 24 से 48 घंटे के बाद ही आपको ये वीडियो काम करेगी अगर आपका व्हाट्सअप अनबैन नहीं होता है तो। तो हमारी रिक्वेस्ट है कि सबसे पहले आप इस वीडियो को देखिएगा और उसके बाद में आप यहाँ पर जो वीडियो देख रहे हैं इस वीडियो को भी देख लीजिएगा, तभी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होगी। तो यहाँ से अब बैक होने के बाद अब हम बात करते हैं कि आपको क्या करना है। अगर आपने इस वीडियो को देख ली है तो इसके बाद अब आपको करना क्या है।
सबसे पहली चीज़ तो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि बहुत सारे लोगों के व्हाट्सअप को बैन किया जाता है, ना कि उनके नंबर को बैन किया जाता है। जैसे मान लीजिए कि आप कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस यूज करते थे और इसकी वजह से आपके व्हाट्सअप को बैन कर दिया गया है, ना कि आपके नंबर को बैन कर दिया गया है, लेकिन वहाँ पर लिख करके यही आता है जो अभी आपको मैंने बताया। लेकिन अब आपको आपको यहाँ पर ये पता नहीं चलता है कि ये दिक्कत कैसे आ रही है, आपका नंबर बैन हुआ है या फिर आपका व्हाट्सअप बैन हुआ है। तो अगर आपका व्हाट्सअप नंबर बैन हुआ है तो आप इस वीडियो को देख लीजिएगा सबसे पहले, और यहाँ पर जो मैंने आपको स्टेप सिखाया है उसको कर लीजिएगा, उसके बाद में इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ करना क्या है आपको। सबसे पहले चीज़ तो आपको यहाँ पर ये करना है कि जैसे यहाँ पर आप मान लीजिए कि जो आपका स्मार्टफोन है, इस स्मार्टफोन को आपको लेना है और यहाँ पर जो पावर वाला बटन होता है आपको इसको प्रेस करके इस प्रकार से लॉन्ग प्रेस करके इस प्रकार से रखना है। और जैसे आप यहाँ पर लॉन्ग प्रेस करके रखेंगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा री स्टार्ट का। आपको री स्टार्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, आपका जो स्मार्टफोन होगा वो री स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद में आपको सेकंड तरीका आपको यहाँ पर करना क्या है, सबसे पहले आपको अपने यहाँ पर सेटिंग में जाना है। इस प्रकार से सेटिंग में जाने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस प्रकार से आप यहाँ पर सेटिंग में जाएंगे और सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पर पहले सबसे पहले सर्च कर लेना है ऐप। आप यहाँ पर चाहें तो ऐप सर्च कर सकते हैं या फिर आप यहाँ पर चाहें तो डायरेक्टली आप यहाँ पर नीचे जैसे आप यहाँ पर जाते हैं तो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है ऐप मैनेजमेंट, आपको उस पर क्लिक करना है और यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा ऐप लिस्ट, ठीक है ना। तो आपको ऐप लिस्ट पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप यहाँ पर ऐप लिस्ट पर क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस प्रकार से यहाँ पर लोडिंग होगी, जितनी भी आपकी एप्लीकेशंस होती हैं यहाँ पर ये शो करती हैं। तो सबसे पहले अब आपको यहाँ पर करना क्या है, आपको यहाँ पर आना है और आपको यहाँ पर अपनी के, आपकी जो भी व्हाट्सअप थे, आप यहाँ पर मान लीजिए कोई third party application WhatsApp use करते थे या फिर आप ऑफिशियल व्हाट्सअप यूज करते थे, आप जो भी व्हाट्सअप यूज करते थे आपको सबसे पहले यहाँ पर शो कर जाएगा, आपको उस पर क्लिक करना है इस प्रकार से। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर करना क्या है, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर स्टोरेज का एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा, आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है क्लियर कैच और दूसरा आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है क्लियर डाटा। आपको यहाँ पर क्लियर डाटा और क्लियर कैच दोनों कर लेना है, ठीक है ना। दोनों ऑप्शन पे आपको यहाँ पर क्लिक करना है और इसको कर लेना है। इतना करने के बाद दोस्तों अब आपको यहाँ से बैक हो लेना है। यहाँ से आप बैक हो लीजिएगा। बैक होने के बाद अब आपको यहाँ पर जो काम करना है वो थर्ड नंबर का काम करना है जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको अपना प्ले स्टोर ओपन करना है इस प्रकार से। आप यहाँ पर प्ले स्टोर अपना ओपन कर लीजिएगा और प्ले स्टोर ओपन करने के बाद सबसे पहले आप इस चीज़ को ध्यान से सुन लीजिए। जैसे मान लीजिए कि आप व्हाट्सअप यूज करते थे, ऑफिशियल व्हाट्सअप यूज करते थे और आपके नंबर को बैन कर दिया गया है, ठीक है, या फिर आप जीबी व्हाट्सअप यूज करते थे, या फिर आप यो व्हाट्सअप यूज करते थे, या फिर आप एफएम व्हाट्सअप यूज करते थे, या फिर आप फोर्ड व्हाट्सअप यूज करते थे, आप जिस भी व्हाट्सअप को यूज करते थे आपको उस व्हाट्सअप को अनइंस्टॉल करा देना है।
आपको उस whatsapp को क्या करना है, अनइंस्टॉल करा देना है। इस बात को आपको ध्यान में रखना है। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको करना क्या है, आप यहाँ पर मान लीजिए कि ऑफिशियल whatsapp यूज करते थे तो आपको यहाँ पर लिखना है इस प्रकार से whatsapp, और जैसे आप यहाँ पर लिखेंगे तो आपका जो whatsapp होगा यहाँ पर आ जाएगा। और आने के बाद अब आपको इसको क्या करना है, ये हमारा अनइंस्टॉल है तो आपको इसको अनइंस्टॉल करा लीजिएगा, लेकिन प्ले स्टोर से जा कर के ही आपको अनइंस्टॉल कराना है, ठीक है ना, यहाँ पर करा लीजिएगा। अभी हम बात करेंगे जो थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस यूज करते थे उनको कैसे क्या करना है। तो यहाँ पर इसको अनइंस्टॉल करा लीजिएगा। उसके बाद में अब आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले अब आपको यहाँ पर यूज करना है बिजनेस whatsapp। आपको यहाँ पर लिखना है इस प्रकार से, ठीक है ना, बिजनेस whatsapp। जैसे आप यहाँ पर बिजनेस whatsapp लिखेंगे यहाँ पर आ जाएगा। आपको सबसे पहले अब इसको इंस्टॉल करा लेना है, इसको इंस्टॉल करा लेना है, ठीक है ना। इसको इंस्टॉल करने के बाद आपको अब करना क्या है मैं आपको बता देता हूँ। अब यहाँ पर मान लेते हैं कि जो थर्ड पार्टी एप्लीकेशन से यूज करते थे उनके लिए क्या करना है। तो उनके लिए सबसे पहली चीज़ ये करनी है, आपको यहाँ पर ओपन करना है इस प्रकार से। और ओपन करने के बाद आप यहाँ पर देख लीजिए कि आप यहाँ पर जो भी एप्लीकेशंस था, ठीक है ना, आपका जो भी एप्लीकेशंस था आपको सबसे पहले उसको लॉन्ग प्रेस करना है इस प्रकार से। इस प्रकार से आप पहले प्रेस करेंगे सिलेक्ट हो जाएगा। ऐप इन्फो पर आना है यहाँ पर, इस प्रकार से ऐप इन्फो पर आएंगे और उसके बाद में आपको यहाँ पर अनइंस्टॉल करने का एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ से आपको अनइंस्टॉल कराना है अगर आप थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस यूज करते थे तो, ठीक है ना। यहाँ पर इस चीज़ को कर लीजिएगा। अब आपको यहाँ पर करना क्या है, आपको प्ले स्टोर पर जाना है, या फिर अगर आपने यहाँ पर बिजनेस whatsapp यूज करना चाहते हैं, अगर आपको लगता है कि आपका whatsapp unban हो जाए तो इसके लिए आपको यहाँ पर सबसे पहले आप अपने बिजनेस whatsapp को ओपन कीजिएगा। और बिजनेस whatsapp को यहाँ पर फिर इस प्रकार से मैं ऑलरेडी, अ, अनइंस्टॉल किया हूँ तो मैं इसको सबसे पहले इंस्टॉल कर लेता हूँ। इंस्टॉल करने के बाद मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ कि आपको करना क्या है। आपको अब इस whatsapp पर अपना अकाउंट बनाना है, आपको बिजनेस अकाउंट पर अपना अकाउंट बनाना है, ठीक है ना। इतना सब कुछ करने के बाद लास्ट में अपना अकाउंट बनाना है। और ध्यान रहे कि आप जो भी whatsapp यूज करते थे आपको सबसे पहले उस whatsapp को अनइंस्टॉल करा देना है। इतना स्टेप आपको कर लेना है, उसके बाद में ही आपको अपना अकाउंट यहाँ पर बनाना है। तो आप यहाँ पर देखेंगे कि जो आपका अकाउंट होगा वो बहुत ही ईजिली बन जाएगा। तो सबसे पहले आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा जो यहाँ पर बिजनेस अकाउंट है यहाँ पर ये बन चुका है, ठीक है ना। ये उसके बाद में सबसे पहले तो एक चीज़ और आपको ध्यान देना है कि हमने आपको यहाँ पर जो वीडियो बताई थी उस वीडियो का लिंक यहाँ पर ऊपर मिल जाएगा, आप यहाँ से भी देख सकते हैं। और उस वीडियो को देखने के बाद चौबीस से अड़तालीस घंटे के बाद ही आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व होगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि बिजनेस whatsapp ये ओपन कर लेता हूँ मैं, और जैसे मैं यहाँ पर ओपन करूँगा तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा जो whatsapp है ये ओपन हो चुका है इस प्रकार से। अब आपको यहाँ पर अपना अकाउंट बनाना है। जो नंबर आपका बैन था, आपको लग रहा था कि आपका नंबर वो बैन था, तो आपको सबसे पहले यहाँ पर क्लिक करना है एग्री एंड कंटिन्यू। और जैसे यहाँ पर एग्री एंड कंटिन्यू आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, आप अपना कंट्री कोड सेलेक्ट कर लीजिएगा और अपना यहाँ पर नंबर आप डाल दीजिएगा और नेक्स्ट कर दीजिएगा। इस प्रकार से आपका अकाउंट फिर से अनबैन हो जाएगा। तो रिक्वेस्ट है हमारी कि हमारी जो फर्स्ट नंबर की वीडियो थी सबसे पहले आप उसको देखिएगा और उसको देखने के बाद ही आप ये वाली वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। और उसके बाद में मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारी जो ट्रिक है ये काम करेगी और आपका whatsapp unbanned हो जाएगा।
वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते किसी और वीडियो में नए टॉपिक के साथ। थैंक यू एंड धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।